हेलो नमस्कार दोस्तों, थर्टी मिनट जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल पर जुड़ जाइए और जो वीपीओ और जूनियर असिस्टेंट वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए रीजनिंग कराए दे रहे हैं। पाँच सौ क्वेश्चन कराएंगे आपको, पचास तो पचास मतलब पैंतालीस तो फंसा ही देंगे ना, पाँच तो कैसे कह सकते हैं, हमारे पास पेपर थोड़ी होता है। तो चलिए आगे बात करते हैं। उपयुक्त व्यवस्था में ऐसे कितने प्रतीक हैं जिनमें से प्रत्येक के ठीक बाद एक स्वर है? प्रत्येक के ठीक बाद एक स्वर है। अरे यार ये तो सिंपल है, ये इस टाइप के क्वेश्चन सबसे आसान होते हैं, दुनिया के सबसे आसान क्वेश्चन होते हैं, सिर्फ आंखें खोलनी है, दिमाग खोलना ही नहीं है। तो प्रत्येक सिंबल के बाद ठीक बाद स्वर है, जैसे ये सिंबल हो गया, इसके ठीक बाद स्वर ए है, हाँ है। उसके बाद अगला सिंबल है ये, इसके बाद स्वर है, नहीं है। इसके बाद अगला सिंबल ये है, है इसके बाद नहीं है। इसके बाद इसके बाद सिंबल है, इसके बाद पी है, मतलब स्वर नहीं है। इसके बाद परसेंटाइल टी है, ये भी नहीं है, ये एट the rate के बाद टी है और ये सिंबल, तो एक ही है। ठीक एक बात सर, बात खत्म हो गई, आगे बढ़ो। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उपयुक्त व्यवस्था में ऐसे कितने स्वर हैं जिनमें से प्रत्येक के ठीक बाद एक संख्या और ठीक पहले एक व्यंजन हो, यानी कि स्वर जिनके ठीक बाद एक संख्या हो और ठीक पहले एक व्यंजन हो। स्वर ये ए है, इसके ठीक बाद एक संख्या, यही तो है ना स्वर, क्या है क्वेश्चन, जिसमें कितने स्वर हैं जिनमें प्रत्येक के ठीक बाद एक संख्या और ठीक पहले एक व्यंजन हो, बाद में संख्या और पहले व्यंजन। तो ए के बाद संख्या व्यंजन है, नहीं है। और फिर अगला स्वर देखते हैं, ई के बाद एक संख्या लेकिन पहले व्यंजन नहीं है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आई के बाद संख्या ही नहीं है। इसके बाद यू के बाद एक संख्या पहले व्यंजन हो गया, तो एक ये मिल गया। यू के बाद एक संख्या तीन हो गई और पहले व्यंजन एम हो गया। इसके बाद कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं, तो एक ही है। आंसर क्या हो जाएगा इसका भी, एक। बाएं छोर से दसवें तत्व और दाएं छोर से आठवें तत्व के मध्य कितने व्यंजन हैं? बाएं से दसवें, दाएं से आठवें के बीच में व्यंजन। तो बाएं से दसवां, लेफ्ट से बात हो रही, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां। तो ये वाई हो गया, वाई और किसके बीच में, दाएं से आठवां, एक, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां आठवां। तो ये पूछ रहा है कि वाई और तीन के बीच में कितने व्यंजन पूछा है। देख लीजिए, गौर करिएगा क्वेश्चन पर, कितने व्यंजन हैं। स्वर की बात नहीं हो रही है, सिंबल की बात नहीं हो रही है। तो चलिए व्यंजन काउंट कर लेते हैं। तो एक तो डी मिल गया, एक आर मिल गया, दो हो गया, पी मिल गया, तीन हो गया, एम हो गया, चार। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? चार हो जाएगा। तो इसका आंसर आप लगाएंगे चार, ये रहा। अब अगला क्वेश्चन है, निम्न में से उस तत्व के बाएं से नौवें स्थान पर कौन सा तत्व है जो दाएं छोर से ग्यारहवें स्थान पर है? यानी कि राइट से ग्यारहवें पर है, उससे नौवें स्थान पर कौन सा है? देखिए वैसे तो इसकी ट्रिक होती है R eleven plus R nine R twenty, ये सब होता है, आपको वो सब नहीं करना, जैसा कहे वैसा कर दिया करो, ज़्यादा गलती की संभावना ख़त्म हो जाती है। ठीक है, तो उस तत्व के बाएं से नौवें स्थान कौन सा तत्व है जो दाएं छोर से ग्यारहवें स्थान पर? तो पहले ग्यारहवां देख लो और उसी से नौवां देख लेना। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, तो ग्यारहवां हो गया आई, और इसी से नौवां एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि आंसर क्या हो गया ई। और डायरेक्ट अगर इसको देखोगे तो बीसवां आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, है ना, बीसवां आया, तो ई आंसर हो गया आपका, ई आंसर हो गया। तो हो जाएगी R eleven plus L nine, यानी कि आर ट्वेंटी, ये आंसर होगा। तो आंसर वही रहेगा लेकिन ई हो जाएगा एक सौ चौंतीस का। अगला क्वेश्चन देखो, उपयुक्त व्यवस्था में ऐसे कितने स्वर हैं जिनमें प्रत्येक के ठीक बाद एक प्रतीक और ठीक पहले एक संख्या, यानी कि ऐसे स्वर जिनके ठीक बाद एक सिंबल आ जाए और ठीक पहले एक संख्या आ जाए। देखो स्वर ए, ए के ठीक बाद सिंबल है नहीं है। इसके बाद अगले स्वर की बात करें ई, ई के बाद कोई सिंबल है नहीं है। इसके बाद अगले स्वर की बात करते हैं आई, आई के बाद सिंबल है नहीं है। इसके बाद यू के बाद सिंबल है नहीं है। इसके बाद किसी के बाद, तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं नहीं मतलब कोई नहीं, कोई भी ऐसा स्वर नहीं है जिसके ठीक बाद एक प्रतीक हो और ठीक पहले एक संख्या हो। तो यहाँ पर ये वीडियो कंप्लीट होती है।